नमस्कार, मैं विक्रम पटेल आप सभी को आपका अपना ही चैनल सिखें कुछ अलग में हार्दिक स्वागत करता हूँ। इसके पहले वाले वीडियोज में बहुत सारे सब्सक्राइबर्स का कमेंट आ रहा था कि सर प्लीज़ टी का उच्चारण का नियम बतावें। टी का उच्चारण अलग अलग होता है, टी का उच्चारण हम कैसे करें, ये सभी बातें कमेंट में आती थी। तो चलिए आज हम लोग टी का उच्चारण क्या होता है, इसके नियम क्या होते हैं, नियम को जानते हैं। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, कुछ मैंने एग्जाम्पल्स लिए हैं कैसे यहाँ टी का उच्चारण अलग अलग होता है। चलिए इसको हम लोग देखते हैं। जैसे टी ई एन, इसे हम लोग क्या पढ़ते हैं? टेन। यहाँ टी का ध्वनि क्या निकल रहा है? ट। T A R U N, इसे हम लोग क्या पढ़ते हैं? तरुण। यहाँ टी की ध्वनि क्या निकल रही है? त। N A T U R E, इसे हम लोग क्या पढ़ते हैं? नेचर। यहाँ टी की ध्वनि क्या निकल रही है? च निकल रही है। उसी प्रकार Q U E S T I O N, इसे हम लोग क्या पढ़ते हैं? क्वेश्चन। यहाँ टी की ध्वनि क्या निकल रही है? च निकल रही है। तो आखिर इन सभी जगहों पे टी की ध्वनि अलग अलग निकलती है क्यों, ये सवाल उत्पन्न होता है। तो चलिए आज हम लोग इस डाउट को क्लियर करते हैं। चलिए हम लोग रूल नंबर को सीखते हैं। रूल वन क्या है? रूल वन हमारा क्या है वो हम सीखते हैं। Rule one, rule one, rule one हमारा क्या है? यदि छोटे एवं सरल शब्दों के लिए, जी हाँ, टी का उच्चारण का जो रूल नंबर वन होता है वो क्या होता है हमारा? छोटे एवं सरल शब्दों के लिए टी का साधारणतः ट ध्वनि, यानी छोटे यदि वर्ड रहेंगे, यानी साधारणतः जो टी की जो ध्वनि निकलती है वो क्या निकलती है? ट निकलती है। यानी साधारणतः उसकी जो ध्वनि निकलती है छोटे एवं सरल शब्दों के लिए टी का ट पढ़ते हैं। वो कैसे, हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे टी I am E, इसे हम लोग क्या पढ़ते हैं? टाइम। ये क्या है हमारा छोटा एवं सरल वाक्य है, यानी सरल सेंटेंस है तो वर्ड है, तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? टाइम। उसी प्रकार T R A I N क्या है हमें, इसे हम लोग क्या पढ़ेंगे? ट्रेन। ट्रेन, यानी यहाँ टी की जो ध्वनि है वो क्या निकालेंगे? ट निकालेंगे। उसी प्रकार टी ओ पी, इसे हम लोग क्या पढ़ेंगे? टॉप पढ़ेंगे, यानी टी को ध्वनि क्या निकालेंगे? ट निकालेंगे। टी ई एन, इसे हम भी क्या पढ़ेंगे? टेन पढ़ेंगे। उसी प्रकार से क्या है हमारा आर ए टी, इसे हम लोग क्या पढ़ते हैं? रैट। यहाँ टी की ध्वनि क्या निकालते हैं? ट ध्वनि निकालते हैं। एफ ए एस टी, इसे हम लोग क्या पढ़ते हैं? फास्ट। यहाँ टी की ध्वनि क्या निकालते हैं? ट निकालते हैं। उसी प्रकार बी एल ए एस टी, इसे हम लोग क्या पढ़ते हैं? ब्लास्ट। यहाँ टी की ध्वनि क्या निकालते हैं? ट निकालते हैं। उसी प्रकार से सी ए टी, इसे हम लोग क्या पढ़ते हैं? कैट। यहाँ टी की ध्वनि क्या निकालते हैं? ट। तो आप देख सकते हैं यदि सरल वर्ड रहेंगे, यानी छोटे एवं सरल वर्ड रहेंगे, यानी शब्द रहेंगे, तब वहाँ जो टी की जो ध्वनि होती है वो साधारणतः क्या होती है? ट होती है। तो सवाल ये होता है, ये तो हम सरल शब्द, सरल शब्दों के लिए हम टी की ध्वनि ट निकाल लेंगे, लेकिन और आगे एग्जाम्पल्स है उसे हम लोग सीखते हैं। तो अगला एग्जाम्पल्स क्या है वो हम लोग सीखते हैं।
अगला एग्जाम्पल हमारा है rule number two. Rule number two क्या कहता है? यदि T के साथ, यदि T के साथ यू आर ई हो तो T बराबर च ध्वनि। जी हाँ, किसी भी वर्ड में यदि T के साथ यू आर ई, यानी आप ऐसे कर सकते हैं T के साथ यू आर ई, यानी T यू आर ई एक साथ हो तब यहाँ T की ध्वनि क्या निकालते हैं? च निकालते हैं। तो यहाँ T की ध्वनि तो हम च निकाल ही देंगे, और U R E, U R E तो इसकी ध्वनि क्या निकालेंगे? अर निकालेंगे। तो क्या च र, इसे हम क्या पढ़ेंगे? चर, चर ध्वनि निकालते हैं, चर। आप देख सकते हैं कुछ एग्जाम्पल्स हमने लिए हैं, उसे देखकर अपना डाउट क्लियर कर लेते हैं। जैसे C A P T U R E, तो अभी आपने नियम क्या पढ़ा? यदि T के साथ यू आर ई यानी T यू आर ई एक साथ हो तब वहाँ क्या ध्वनि निकलेगी? चर, यानी T की ध्वनि जो निकलती है वो च निकलती है और यू आर ई की ध्वनि र निकालते हैं और। तो उसी प्रकार से इसे हम क्या पढ़ेंगे? कैप्चर, चर। उसी प्रकार से P I C T U R E, इसे हम क्या पढ़ेंगे? पिक्चर, क्योंकि T यू आर ई एक साथ है तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? पिक्चर। उसी प्रकार से N A T U R E, इसे हम क्या पढ़ेंगे? नेचर। दोस्तों ये जो एग्जाम्पल है वो बहुत भी है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो इसे गलत पढ़ देते हैं, इसे पढ़ते हैं क्या? नचूरे और फुचूरे पढ़ देते हैं। तो ये गलती नहीं करना है, इसे हम लोग क्या पढ़ते हैं? नेचर, यानी एन ए, इस, इस ए की ध्वनि ए निकलती है और एन का तो आप जानते हैं नौ, तो इसे ये तो ने हो गया। लेकिन टी यू आर ई, तो अभी आपने पढ़ा T का च ध्वनि निकालते हैं और यू आर ई का आर, तो दोनों मिलकर क्या ध्वनि निकलता है? चर। तो ये क्या हो गया हमारा? नेचर। उसी प्रकार से यहाँ पे अगला एग्जाम्पल है हमारा M I X T U R E, इसे हम क्या पढ़ेंगे? मिक्सचर, यानी एम आई एक्स मिक्स और टी यू आर ई की ध्वनि क्या निकालेंगे? चर, यानी ये क्या हो गया हमारा? मिक्सचर। उसी प्रकार से अगला है example L E C T U R E, इसे हम क्या पढ़ेंगे? लेक्चर, लेक्चर। यहाँ आप देख सकते हैं आधा क क्यों आया, ये सवाल आपको आता होगा मन में। तो दोस्तों यदि आप हमारे ऑलरेडी जो वीडियोज अपलोड हैं वो नहीं देखे हुए हैं, जैसे एज फॉर ए के उच्चारण के नियम, ए ई आई यू यानी वोवेल के उच्चारण कैसे करते हैं, T के अलावा इसके पहले वाले जितने अल्फाबेट हैं उसका उच्चारण कैसे करते हैं, आधा यानी आधा जो आधा जो ध्वनि निकालते हैं उसका उच्चारण कैसे होता है, क्यों होता है, यदि आप नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आई बटन में लिंक दिए हुए हैं, आप वहां से क्लिक करके आसानी से देख सकते हैं। तो अगला है हमारा, क्या है हमारा अगला? F U T U R E, ये क्या है हमारा? फ्यूचर, फ्यूचर यानी क्या पढ़ेंगे इसको? एफ यू यानी फ्यू और टी यू आर ई क्या है? चर, चर यानी फ्यूचर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यदि T के साथ, यदि किसी भी वर्ड में T के साथ यू आर ई यानी टी यू आर ई एक साथ रहता है तब वहां T की तो ध्वनि च निकालते हैं और यू आर ई की ध्वनि अर निकालते हैं, यानी दोनों टी यू आर ई एक साथ मिलकर क्या ध्वनि निकालता है? चर। तो अब हम लोग अगला नेक्स्ट रूल सीखते हैं। नेक्स्ट रूल क्या है हमारा?
रूल नंबर थ्री, जी हाँ रूल नंबर थ्री क्या है हमारा? टी बराबर च ध्वनि निकलेगी कब? यदि एस के बाद टी आई ओ एन हो तब टी की ध्वनि क्या निकालेंगे? च निकालेंगे। वो कैसे, हम कुछ एग्जाम्पल्स देख के डाउट को क्लियर करते हैं। जैसे यहाँ एग्जाम्पल आप देख सकते हैं Q U E S T I O N, यानी एस के बाद क्या है हमारा टी आई ओ एन, तब यहाँ एस जो है एस के साथ ही क्या है हमारा टी है, यानी एस का ध्वनि आधा सा हो गया और टी आई ओ एन, यानी यहाँ टी की ध्वनि क्या निकालेंगे? च। यानी आप यहाँ ऐसे देख सकते हैं T I O N, T I O N क्या है हमारा टी आई ओ एन एक साथ है, तो क्या है हमारा टी की जो ध्वनि निकालेंगे च और आई ओ एन यानी अन, यानी क्या है हमारा क्वेश्चन, क्या है क्वेश्चन। उसी प्रकार से अगला एग्जाम्पल क्या है हमारा S U double G E S T I O N, इसे हम क्या पढ़ेंगे? सजेक्शन, सजेक्शन यानी सजेशन इसे पढ़ेंगे। यहाँ एस के बाद क्या है हमारा टी आई ओ एन है, इसलिए यहाँ टी की ध्वनि क्या निकालेंगे? च निकालेंगे, ना कि टी की ध्वनि ट निकालेंगे। टी की ध्वनि क्या निकालेंगे? च निकालेंगे। और यदि आपसे कोई पूछता भी है कि टी की ध्वनि यहाँ च निकालेंगे लेकिन क्यों निकालेंगे, तो ये आपको बताना होगा कि टी के बाद क्या है हमारा आई ओ एन, यानी एस के बाद क्या है हमारा टी आई ओ एन है, यानी किसी भी वर्ड में यदि एस हो और एस के बाद टी आई ओ एन हो तब वहां टी की ध्वनि क्या निकालते हैं? च निकालते हैं। उसी प्रकार से अगला एग्जाम्पल क्या है हमारा D I G E S T I O N, इसे हम क्या पढ़ेंगे? डाइजेशन, यानी डाइजेशन, यानी टी की जो ध्वनि होती है क्या निकालेंगे? च निकालेंगे। क्यों निकालेंगे? क्योंकि एस के बाद क्या है हमारा टी आई ओ एन है, इसलिए हम इसे क्या पढ़ेंगे? डाइजेशन, यानी डाइजेशन इसे पढ़ेंगे। तो आप देख सकते हैं जो रूल नंबर थ्री हमारा क्या है, टी बराबर हम यानी टी की जो ध्वनि निकालेंगे वो च निकालेंगे, लेकिन कब निकालेंगे? एस के बाद यदि टी आई ओ एन हो। इसके पहले आप पढ़े कि यदि टी के साथ क्या हो हमारा यू आर ई हो, यानी टी के बाद क्या हो हमारा यू आर ई हो, तब भी वहाँ टी की जो ध्वनि निकालते हैं वो क्या निकालते हैं? च निकालते हैं, यानी इसकी जो ध्वनि निकलती थी वो क्या निकलती थी? चर। और यहाँ टी, यहाँ भी टी की ध्वनि च निकलेगी, लेकिन कब? यदि एस के बाद टी आई ओ एन हो तब वहाँ टी की ध्वनि क्या निकालेंगे? च निकालेंगे। तो ये तो नियम आप सीख लिए। अब हम लोग सीखते हैं नेक्स्ट रूल। नेक्स्ट रूल यानी रूल नंबर फोर हमारा क्या है, रूल नंबर फोर को हम देखते हैं और सीखते हैं। Rule number four, rule number four क्या है हमारा, यदि अंत में, यदि अंत में यानी किसी भी वर्ड यानी कोई भी शब्द हो, यदि अंत में टी आई ओ एन यानी किसी भी वर्ड के अंत में टी आई ओ एन या टी आई ओ यू एस या टी आई ए एल या T I E N T हो, तब वहां जो टी की ध्वनि निकालते हैं वो क्या निकालते हैं? स ध्वनि निकालते हैं। कब? यदि किसी भी वर्ड के अंत में टी आई ओ एन हो, यानी इन सभी में से यदि कोई हो, तब वहां जो टी की जो ध्वनि निकालते हैं वो क्या निकालते हैं? स निकालते हैं। वो कैसे, हम कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से सीखते हैं।
जैसे यहाँ क्या है हमारा example N A T I O N N A यानी एन का तो न हो गया और ए की ध्वनि यहाँ ए निकालेंगे तो नहीं हो गया और T I O N T I O N तो यहाँ टी की ध्वनि स निकालेंगे और आई ओ एन अभी आपने ऊपर बारे एग्जाम्पल यानी रूल नंबर थ्री में सीखा कि टी आई ओ एन का क्या होता है? अन। तो ये क्या हो गया हमारा नेशन नेशन। उसी प्रकार से ये एग्जाम्पल क्या है हमारा? F U N C T I O N ये अगला एग्जाम्पल क्या है हमारा? F U N C T I O N यानी फ़ंक्शन ये क्या है हमारा? फ़ंक्शन यानी फ़ंक्शन पढ़ेंगे इसे, क्योंकि टी आई ओ एन है लास्ट में, इसलिए इसके टी की ध्वनि क्या निकालेंगे? स निकालेंगे। उसी प्रकार से अगला एग्जाम्पल है हमारा P A R T I A L तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? पार्सल, क्योंकि लास्ट में यानी वर्ड के लास्ट में क्या है हमारा? टी आई ए एल है। तो एग्जाम्पल यानी अभी आपने रूल में पढ़ा यदि T I O N T I O U S या टी आई ए एल या T I E N T हो, तब वहाँ टी की जो ध्वनि निकालते हैं वो क्या निकालते हैं? स निकालते हैं। तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? पार्सल। पार्सल, इसे हम क्या पढ़ेंगे? पार्सल। उसी प्रकार से अगला एग्जाम्पल है हमारा M A R T I A L. तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? मार्शल, क्योंकि लास्ट में क्या है हमारा टी आई ए एल है, इसलिए इसे हम यहाँ टी की ध्वनि क्या निकालेंगे? श निकालेंगे। तो ये क्या हो गया हमारा मार्शल। उसी प्रकार से अगला जो एग्जाम्पल है हमारा वो क्या है? P A T I E N T, इसे हम क्या पढ़ेंगे? पेशेंट। पेशेंट पढ़ेंगे इसे, क्योंकि टी के बाद क्या है? आई ई एन टी, यानी T I E N T एक साथ है, तब यहाँ टी की ध्वनि क्या निकालेंगे? श निकालेंगे। तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? पेशेंट। पेशेंट यानी क्या होता है? पेशेंट मीन्स रोगी। और अगला है एग्जाम्पल हमारा S E N T I E N T, यानी एस ई एन यानी सेन, यानी और T I E N T यानी सेंट। इसे हम क्या पढ़ेंगे? सेंट, यानी इसे हम यहाँ टी की ध्वनि ट नहीं निकालेंगे, नहीं तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि टी के साथ क्या है हमारा आई ई एन टी यानी T I E N T एक साथ है, तब इसे हम क्या पढ़ेंगे? सेन सेंट, यानी सेंसेंट इसे पढ़ेंगे। और अगला जो है एग्जाम्पल, वो एग्जाम्पल हमारा क्या है? N U T R I T O U S, यानी यहाँ देख सकते हैं वर्ड के लास्ट में क्या है? टी ओ यू एस, यानी टी ओ यू एस एक साथ है, तब इसे हम क्या पढ़ेंगे? न्यूट्रिशस, न्यूट्री सस यानी न्यूट्रिशस, इसे हम क्या पढ़ेंगे? न्यूट्रिशस। उसी प्रकार से जो अगला एग्जाम्पल है हमारा वो क्या है? C A U T I O U S, इसे हम क्या पढ़ेंगे? कॉसस, कॉसस, क्योंकि लास्ट में क्या है हमारा T I O U S है, यानी T I O U S है, तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? कॉसस, कॉसस पढ़ेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि रूल नंबर फोर जो था हमारा वो क्या था, यदि किसी भी वर्ड यानी कोई भी वर्ड हो, यदि उस वर्ड के अंत में टी आई ओ एन एक साथ हो या T I O U S हो या टी आई ए एल हो या T I E N T हो, तब वहाँ टी की जो ध्वनि होती है वो क्या निकालते हैं हम? स ध्वनि निकालते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट रूल को सीखते हैं। नेक्स्ट रूल क्या है हमारा वो सीखते हैं।
नेक्स्ट रूल यानी नेक्स्ट रूल हम देखते हैं, जैसे नेक्स्ट रूल में रूल नंबर फाइव है हमारा। नेक्स्ट रूल तो रूल नंबर फाइव क्या है हमारा? यदि टी एच के बाद, यदि टी एच यानी टी के साथ एच है, यानी टी एच के बाद ई हो, तब वहाँ जो टी की ध्वनि निकालते हैं वो क्या निकालते हैं? द या थ, द या थ ध्वनि निकालते हैं। वो कैसे हम एग्जाम्पल्स को देखते हैं। जैसे टी एच बराबर द ध्वनि निकलेगी, वो कब हम सीखते हैं। जैसे T H E T H E यानी यहाँ पे जो टी एच की ध्वनि निकलेगी वो क्या है? यानी द। इसे हम क्या पढ़ते हैं? द या दी, द या दी पढ़ते हैं। लेकिन द या दी, दी कब पढ़ते हैं या और द कब पढ़ते हैं? यदि ए ई आई ओ यू यदि भवेल हो तब वहां हम क्या पढ़ते हैं? दी पढ़ते हैं। और कॉन्सोनेंट हो तब वहां हम क्या पढ़ते हैं? द पढ़ते हैं। तो ये द और दी है, यानी भवेल के साथ हम दी ध्वनि निकालते हैं और कॉन्सोनेंट के साथ हम द ध्वनि निकालते हैं। तो अगला है हमारा T H E S E these. इसे हम क्या पढ़ेंगे? दिज। यदि आप यहाँ सोच रहे होंगे कि एस ई है तो इसे यहाँ एस की जो ध्वनि निकल रही है वो ज निकल रही है, स नहीं निकल रही है, क्यों? तो आई बटन में उसका लिंक दिए हुए हैं, आप पहले जो वीडियोज अपलोड है एस के उच्चारण के नियम उसे तो आप जरूर देखें, क्योंकि जब तक आप ए से लेकर जेड तक उच्चारण कैसे करते हैं ये नहीं सीखेंगे तो आपको इंग्लिश पढ़ने में बहुत दिक्कत होंगे। तो प्लीज आप ए से लेकर जेड तक के जो उच्चारण होते हैं वो प्लीज एक बार देखें और समझे। तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? दिज. और अगला है हमारा टी एच ई एम, इसे हम क्या पढ़ेंगे? देम, यानी यहाँ टी एच की जो ध्वनि होती है वो द निकलती है। उसी प्रकार से अगला है हमारा T H E R E, इसे हम क्या पढ़ते हैं? There, there, इसे हम क्या पढ़ते हैं? देयर, यानी यहाँ जो है र की ध्वनि न के बराबर निकालते हैं, इसे हम क्या पढ़ते हैं? There, there, यानी यहाँ हम र की जो है ये र, र जो है उसकी ध्वनि न के बराबर निकालते हैं, तो इसे हम क्या पढ़ते हैं? देयर. तो अब हम देखते हैं टी एच बराबर थ ध्वनि निकलेगी, यानी टी एच से थ ध्वनि निकलेगी, वो कैसे हम एग्जाम्पल्स की मदद से देखते हैं। जैसे T H E O R Y, इसे हम क्या पढ़ेंगे? थ्योरी, थ्योरी, यानी यहाँ जो टी एच की जो ध्वनि होती है वो थ निकलती है, तो क्या है हमारा थ्योरी। उसी प्रकार से T H E M E, इसे हम क्या पढ़ते हैं? थीम, थीम। और अगला है हमारा T H E R M O S, इसे हम क्या पढ़ते हैं? थर्मस, थर्मस, ये क्या है हमारा? थर्मस। और अगला है हमारा T H E A T R E, इसे हम क्या पढ़ते हैं? थिएटर। तो अगला जो रूल है वो हम लोग रूल सीखते हैं। इस रूल में हमने क्या सीखा? तो इस रूल में हमने ये सीखा कि टी एच के बाद यदि ई हो तब वहाँ टी एच की जो ध्वनि होती है वो द भी निकलती है और थ भी निकलती है। तो ये हमने सीखा। अब हम लोग अगला रूल सीखते हैं। अगला रूल क्या है हमारा?
अगला रूल क्या है हमारा? टी बराबर थ ध्वनि त ध्वनि निकलेगी। टी जो है वो त, यानी हम लोग ऐसे पढ़ते भी हैं, टी से ट भी होता है और त भी होता है। तो टी से ट कब होगा ये तो हमने सीख लिया। और यहाँ क्या है हमारा टी से त ध्वनि भी निकलेगी, लेकिन कब, बात आ, बात ये आती है कि कब निकालेंगे। तो टी बराबर त ध्वनि निकलेगी कब? दोस्तों इसके पहले हमने पढ़ा था कि टी जो होती है, टी बराबर हम ट ध्वनि निकालते हैं, लेकिन कब निकालते हैं? यदि छोटा एवं सरल शब्द हो तब वहां टी बराबर ट पढ़ते हैं, यानी छोटा एवं सरल हो। तो ये तो हम सीख लिए, लेकिन टी बराबर त ध्वनि निकलेगी वो कब निकलती है? यदि कोई नाम हम लिखते हैं, कोई नाम बोलते हैं, तब वहां जो टी टी जो होती है उसका जो उच्चारण होता है वो त होता है। यानी कोई किसी भी प्रकार का यदि हम नाम लिखते हैं तब वहां टी, यानी जो टी लिखते हैं वहां त ध्वनि निकलती है। जैसे आप देख सकते हैं T A R U N Tarun, Tarun, यानी इसे हम तरुण नहीं पढ़ सकते हैं, इसे हम क्या पढ़ते हैं? तरुण पढ़ते हैं। उसी प्रकार से देख सकते हैं T A J M A H A L, इसे हम क्या पढ़ते हैं? ताजमहल। यानी किसी भी प्रकार के नाम को लिखते हैं, या जगह का नाम हो, आदमी का नाम हो, किसी भी प्रकार का नाम हो, तब वहां हम टी, टी का जो त पढ़ते हैं। उसी प्रकार से क्या है हमारा T A N Y A, इसे हम क्या पढ़ते हैं? तान्या, तानिया। तो आप देख लीजिए टी से ट कब पढ़ते हैं? यदि सरल वाक्य हो, यानी सरल शब्द हो, तब वहां हम टी का क्या पढ़ते हैं? ट पढ़ते हैं। लेकिन सरल हो या छोटा हो उससे कोई मतलब नहीं है, ये तो ट के लिए। लेकिन छोटा एवं सरल हो या बड़ा हो, यदि किसी भी प्रकार के नाम हो, तब वहां जो है वो क्या टी का जो उच्चारण करते हैं वो क्या करते हैं? त। और कुछ टी एच का भी एग्जाम्पल्स यहाँ पे हमने ले लिया है। कुछ टी एच का एग्जाम्पल है, जैसे बी ओ टी एच, इसे हम क्या पढ़ते हैं? बोथ, बोथ, यानी टी एच से थ भी होगा, both. G R O W T H, इसे हम क्या पढ़ेंगे? Growth. L E N T H, length, इसे हम क्या पढ़ेंगे? लेंथ। तो दोस्तों हमने सीख लिया टी, यानी टी का जो उच्चारण होता है वो किस प्रकार से करते हैं, ये हम लोग इस वीडियो में सीख लिए। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कर ले, प्लीज सपोर्ट करें। और हमारे चैनल पे नए यदि है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल प्रेस करके हमारे साथ जुड़ जाए, ताकि मैं मोटिवेट होकर और बेहतरीन से बेहतरीन वीडियोज को लाता रहूं। तब तक के लिए धन्यवाद। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।